हमने वन वे लुकअप सीखा और बहुत अच्छे से कहीं भी कोई पूछेगा तो मेरे पास आंसर होगा। टू वे लुकअप सीखा, Conditional Formatting के साथ सीखा था और आगे कोई पूछेगा तो उसका भी मेरे पास आंसर होगा। अब टाइम आ गया है मल्टी वे या जिसको हम बोलते हैं Three Way Lookup की बात कर रहा हूं। ये Three Way Lookup क्या है? वन वे तो समझ में आता है, टू वे जिसमें कॉलम और वो दोनों हो डायमेंशन का, ये थ्री वे क्या है? तो आगे चलते हैं, इस एग्जांपल के जरिए इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं three way lookup with conditional formatting as well.
Subscribe कीजिए innozant चैनल को और बेल आइकन को दबाइए एक्सेल और करियर मोटिवेशन वीडियोस देखने के लिए।
तो अब बात करेंगे Three Way Lookup की। हमने वन वे लुकअप देखा, हमने टू वे लुकअप देखा और दोनों को बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट किया, हमने सीखा है और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने सीखा होगा और उसको याद भी रखेंगे। तो अब बात करते हैं इस Three Way Lookup का चक्कर क्या है। वन वे समझ में आता है वन डायमेंशन, टू वे समझ में आता है टू डायमेंशन, ये थ्री डायमेंशन डेटा का मतलब क्या होता है? जैसे कि ये रहा आपके सामने डेटा। अब इस डेटा को अगर आप ध्यान दें तो आपको समझ में आएगा कि स्टूडेंट का नाम यहां पर रखा हुआ है, कोर्स रखा हुआ है और मंथ रखा हुआ है। दैट मीन्स जिस स्टूडेंट का नाम जैसे योगेश सहनी है, course M I S L one है, लेवल वन, और मंथ इसका फेब है, उनका फीस यहां पे लिख के आ जाए। तो दैट मीन्स ये दिखने में लग रहा है थ्री डायमेंशनल लुकअप ही है। दैट मीन्स एक स्टूडेंट का नाम लेना होगा, एक कोर्स लेना होगा, एक मंथ लेना होगा। लेकिन आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि थ्री वे या जिसका नाम मैंने बोला था मल्टी वे, ये थ्री वे और मल्टी वे जैसी चीज होती ही नहीं है। ये सिर्फ बेवकूफ बनाने के काम आता है। कैसे वो बताता हूं। जैसे कि ये रहा सामने, अगर मैंने स्टूडेंट का नाम मांगा तो ये स्टूडेंट का नाम किसमें मिलेगा आपको? देखिए तो जरा, यहां से यहां तक कोई भी नाम उठाइए, ये रही शीतल निषाद और इनका कोर्स चूज कर लेता हूं। शीतल का कौन सा कोर्स है? ये रहा M I S L ten. तो एल टेन जो है ये देखिए, चाहे आप शीतल निषाद की बात कर रहे हो या उनके कोर्स की बात कर रहे हो, ये दोनों के दोनों जो आइटम हैं ये दोनों किसमें रखे हुए हैं? ये रो में है या कॉलम में है? ये दोनों ही रो में है सर। उसके बाद मैटर किसका? मंथ का। तो मंथ देखो, मंथ रखा हुआ है कॉलम में। जब index पास करूंगा तो आपसे रो नंबर मांगेगा और कॉलम नंबर ही मांगेगा। वहां ऐसा नहीं हो सकता है कि रो नंबर में row number comma row number comma row number, column number में column number comma column number column number. क्या कर रहे हैं? पॉसिबल है? आंसर है नो। तो Three Way Lookup जैसी चीज नहीं होती है, वो एक्चुअल में टू वे लुकअप ही है। कैसे है? बट उसका जुगाड़ है, वो जुगाड़ बता रहा हूं क्या है। पहले आप ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन में क्या-क्या हम लोगों को करना होगा। यहां पे Conditional Formatting का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। क्या-क्या है देखिए, कहना चाह रहा है कि मैं यहां से जिस भी स्टूडेंट का नाम सेलेक्ट करूं, साथ के साथ उसका कोर्स यहां से सेलेक्ट करूं, ठीक है। जैसे कि अभी ले लिया आपने जयश्री सक्सेना, तो M I S L six है ये, तो उसका और साथ के साथ यहां से जो भी मंथ मैं सेलेक्ट करूं उसका फीस एक्सट्रैक्ट होके आ जाए। साथ के साथ सिर्फ फीस ही नहीं लाना है आपको, उसके साथ साथ क्या करना है, तो अब आप ध्यान से देखिए, जब मैंने जयश्री सक्सेना यहां पे लिया था तो पहले ये जयश्री सक्सेना वाले रो को हाईलाइट किया है। साथ के साथ कोर्स जब सेलेक्ट करेंगे तब दोनों, मतलब ये और ये दोनों match होगा तो ये रो हाईलाइट। साथ के साथ ये जो भी मंथ होगा वो मंथ वाला कॉलम हाईलाइट, उसके साथ जो कॉलम और रो होगा उसका इंटरसेक्शन भी हाईलाइट। समझ आ रही बात? तो इसमें जो Conditional Formatting है उसका तो जबरदस्त रोल है। तो अब हम देखते हैं, पहले मैं आपको फंक्शन बताता हूं, उसके बाद Conditional Formatting का कॉन्सेप्ट जरूर सीखिएगा। पूरा वीडियो एंड तक देखिए, ये स्किपेबल वीडियो नहीं है। ये नहीं कि बस दो मिनट देखा, हाँ हाँ आ गया आ गया आ गया, नहीं आया, मैं कह रहा हूं नहीं आया, ठीक है। स्किपेबल वीडियो नहीं है, आप एंड तक वीडियो पूरा फिनिश कीजिए वीडियो, और मैं एश्योरेंस देता हूं आप लोगों को कि कुछ नहीं, ठीक है, एंड तक पहले वीडियो देखिए। तो अब इसे सॉल्व करता हूं बिल्कुल स्क्रैच से। सबसे पहले देखिए, जिनका नाम जयश्री सक्सेना है, उनका course M I S L six है और मंथ फेब है, उनका फीस उठा के लेकर हमें आना है। तो यहां पे पहले पास करेंगे इक्वल टू index सीख रहे हैं हम लोग, ठीक है। index को क्या चाहिए होता है, एरे, तो एरे में पास कर दिया ये पूरा रेंज, आपने index को दिया एरे। उसके बाद रो नंबर, अब हमारे पास समस्या यहां पे ये है कि यहां रो नंबर एक नहीं है, यहां रो नंबर दो है। देखिए जयश्री सक्सेना और उसका कोर्स, प्रॉब्लम है। तो ऐसे में कुछ भी नहीं करना आपको। मैंने अभी भी बताया ना कि ये थ्री वे और मल्टी वे जैसे कहने के लिए होता है कि भाई मल्टी वे है ही, मल्टी वे है, कहने के लिए तो मल्टी वे ही है, लेकिन यहां पे कॉन्सेप्चुअली देखा जाए तो उसका कोई जुगाड़ नहीं है। उसका जुगाड़ है, आपको सिखाया होगा, वी लुकअप जब सिखाया था तो उसमें सिखाया था टू लुकअप वैल्यू, वही कॉन्सेप्ट। जब कुछ नहीं मिल रहा था तो कॉन्कैटिनेट कर दो, जोड़ दो दोनों को। मैं वही करने जा रहा हूं। ये रहा आपका रो नंबर, तो रो नंबर में क्या पास करेंगे हम लोग, match. और match को क्या चाहिए होता है, लुकअप वैल्यू। अब यहां लुकअप वैल्यू एक है रो में या दो है, दो है यहां लुकअप वैल्यू रो में, तो कुछ नहीं करना है, यहां से इसे ले लिया, एंड लगाया, यहां से इसे ले लिया, अब तो हो गया दो lookup value, comma lookup array. तो जब लुकअप एरे मांग रहा है तो जब वहां दो सिलेक्शन हुआ है तो इधर भी सिलेक्शन दो हो जाएगा। तो लुकअप एरे में क्या बात करेंगे, यहां से लेके इसे सेलेक्ट एंड यहां से लेके इसे सेलेक्ट, ये लीजिए लुकअप एरे भी आपने पास कर दिया, कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद। ये हो गया रो नंबर। रो नंबर यहां पे दो होता या पांच होता, वो एक ही रो है, वो उसको एक में ही काउंट करेंगे। अब यहां हमारे पास कोई ऐसा साधन नहीं है कि row number comma row number comma row number चले, इसलिए मैंने बोला था कि Three Way Lookup जैसी चीज नहीं होती है, ठीक है। अब देखिए कॉमा, अब बात कर रहे हैं कॉलम नंबर, तो कॉलम नंबर में हमारे पास है कॉलम है, यहां देखिए ना मंथ, तो कॉलम हमारे पास रखा हुआ है मंथ, लगा दीजिए match.
match lookup value ये और लुकअप एरे इस पर ये यहां से थे, बिल्कुल सही है। तो कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद और एक ब्रैकेट index वाला और बंद। साथ के साथ एक चीज आपको और याद रहे, अगर यहां पे आप एंटर प्रेस करते हैं तो ये आउटपुट नहीं एरर है। ये रहा, क्यों है एरर? तो आप बोलोगे सर अब नहीं, अब नहीं, अब तो कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया है आपने। अब आप बोलोगे सर यहां पे एरर इसलिए है क्योंकि ये देखो कंबाइन किया गया है, दो एरे को कंबाइन किया, एरे वाला कॉन्सेप्ट आ गया। तो यहां पे क्या पास कर दें, कंट्रोल शिफ्ट प्लस एंटर। तो कंट्रोल शिफ्ट प्लस एंटर अब यूज कीजिए। साथ के साथ एक और कोशिश किया कीजिएगा कि इसके बाहर में हमेशा इफ एरर चलाने की आदत। यहां पे आपने पास कर दिया इफ एरर और यहां पे जाके ब्रैकेट जहां बंद हुआ है वहां पे कॉमा लिख दीजिए कुछ भी डेटा नॉट फाउंड। ये थोड़ा सा तमीज वाला रहेगा, लेकिन याद रखिएगा कंट्रोल शिफ्ट एंटर है, एंटर नहीं है, ठीक है। ये काम आपने कर लिया, आपने ये वैल्यू निकाल लिया। अब आप यहां पे चेंज करके देखिए, यहां से कोई भी नेम चेंज, वसुधा शर्मा, शर्मा जी का score M I S L two, M I S L two, ठीक है। तो सिक्स सेवन डबल फाइव कौन से महीने में है? फेब में, बिल्कुल सही है। तो ये आपने वैल्यू एक्सट्रैक्ट कर लिया। अब स्टार्ट होता है conditional formatting process. Step by step बिल्कुल ध्यान से देखिए, आएगा समझ। इस पूरे डेटा को मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक, और सिलेक्शन के बाद क्या कर रहा हूं देखिए, go to conditional formatting, new rule, और यहां पे लगाऊंगा मैं क्या, वो देखिए फॉर्मूला लगा रहा हूं, इक्वल टू ये वाला से लिया ए फाइव और इसका मैं फ्रिज करूंगा सिर्फ रो, क्योंकि हमें ए से बी सी डी ई पे जाना है। मुझे इस बार कॉलम को करना है हाईलाइट। कैसे वो देखिए, ए फाइव इक्वल टू यहां पे पास करूंगा horizontal lookup, H lookup, lookup की वैल्यू वर्टिकल में इस तरफ से कौन है, लेफ्ट टू राइट कौन चल रहा है, वो चल रहा है मंथ। तो लुकअप वैल्यू ये, कॉमा लुकअप एरे ये, कॉमा वन कॉमा जीरो। क्या किया हमने ये, जरा ध्यान से देखिए तो हमने क्या किया है, ए फाइव की वैल्यू यदि बराबर हो जाए किसके, देखिए तो जरा ए फाइव, ए फाइव में कौन रखा है, ये देखिए ये वाला कॉलम है ना स्टूडेंट नेम, यदि ये वाला सेल की वैल्यू बराबर हो जाए ऊपर वाले के, इसके, इसकी वैल्यू यदि इसके बराबर हो जाए तो, और ए के आगे से हटा दिया गया जिससे कि ये लेफ्ट टू राइट चलेगा, तो जहां पे फैब आएगा तो यहां फैब को पकड़ लेगा ना, इस फैब को। ओके करके देखिए तो जरा, ये रहा, क्लियर है भाई। इस तरीके से आपने इस पर्टिकुलर कॉलम को हाईलाइट कर लिया। देख लीजिए आप मैंने क्या पास किया है वो भी देखिए, कोई भी मुझे जल्दबाजी नहीं है। यहां पे जाइए और यहां से एडिट रूल कीजिए, देखिए जरा ए फाइव ये वाला सेल, इस सेल की वैल्यू यदि बराबर हो जाए ऊपर वाले सेल के, और ए फाइव में से एक आगे से फ्रीज हटा रखा है जिससे कि और ऊपर वाले किससे, एच लुकअप लिया, लुकअप की वैल्यू टेबल एरे और कॉमा वन, वन का मतलब क्या, पहले रो की वैल्यू, तो पहले रो में क्या है, जैन फेब मार्च अप्रैल रखा है ना, तो उसी को match कराएगा ना। मतलब क्या ये match किया इसने, इसने match किया, यदि इस जैन की वैल्यू ऊपर वाले जैन से जैन match करेगा तो जैन वाले कॉलम को हाईलाइट कर देगा। इतना क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप, अब इस तरीके से कॉलम को सिलेक्शन करने के बाद अब सिलेक्शन आई बारी रो की, इस तरीके से। वो कैसे करेंगे वो देखिए। फिर से सेलेक्ट कर रहा हूं मैं पूरे डेटा को, ऐसे कर लिया। पूरे डेटा को सेलेक्ट करने के बाद अब आप जाइए फिर से Conditional Formatting, न्यू रूल, और यहां पे use a formula to determine which cells to format, यहां पे रखा equal to, step by step बिल्कुल ध्यान से देखिए, नहीं तो Conditional Formatting तो बस हवा हवाई हो जाएगा। ठीक, कॉन्सेप्ट याद रहेगा तो आपको समझ में आएगा मैं क्या कर रहा हूं। इस बार क्या करेंगे, यहां पे लिखेंगे इक्वल टू, यहां एक समस्या है, एक समस्या यह है कि यहां एक कंडीशन से काम नहीं चलेगा, सिर्फ आपको एक ही रो के बेस पर थोड़ी करना है। जब दोनों match हो, वसुधा शर्मा के साथ साथ उसका कोर्स भी match करना चाहिए। तो, तो यहां जब दो चीज, मतलब यहां पे जब दो कंडीशन को एक साथ ट्रू करने वाली बात आती है तो आपको पता है क्या है, क्या पता है, बताएं, ये बात है एंड की। तो यहां पर लगेगा एंड और दो कंडीशन एक साथ पास, और एंड में पास किया आपने यदि इस सेल की वैल्यू, और इस बार मैं रो के आगे से फ्रिज हटा रहा हूं, इस बार कॉलम के आगे से नहीं, क्यों? क्योंकि अभी लेफ्ट टू राइट थोड़ी जाना है हमें, तो ऐसे चलना है, मतलब नाम को ऐसे match कराना है ऊपर से नीचे की तरफ। तो ए फाइव यदि बराबर हो जाए किसके, वी लुकअप। क्यों वी लुकअप चला? क्योंकि ये रहा, ठीक है, वी लुकअप, लुकअप की वैल्यू इस बार शर्मा जी, टेबल एरे ये रहा, कॉमा वन कॉमा जीरो, ये वन कॉमा जीरो क्यों लिया? क्योंकि पहले कॉलम में ही तो है भाई, योगेश साहनी, वसुधा आसी, ये सब क्यों, कौन से कॉलम है? ये सारे पहले कॉलम में है, इसलिए वन कॉमा जीरो। ये एक कंडीशन आपने ट्रू करा लिया, कॉमा साथ के साथ आपको एक कंडीशन और ट्रू कराना होगा, वो कराना होगा इसे, इस कोर्स को, इसकी वैल्यू और इसमें भी रो के आगे से हटा दीजिए, यदि बराबर हो जाए फिर से वी लुकअप, इस बार वी लुकअप में लुकअप वैल्यू कौन, इस बार ये, कॉमा टेबल एरे कौन, ये, कॉमा अगेन वन कॉमा जीरो, ब्रैकेट बंद और ब्रैकेट बंद। देख लीजिए कुछ नहीं किया, वसुधा शर्मा match कर जाए और उसका कोर्स match कर जाए तो कलर करो किसको, पूरे रो को, क्योंकि कंप्लीट रो को आपने सेलेक्ट कर रखा है, कंप्लीट टेबल को आपने सेलेक्ट कर रखा है। ध्यान से करेंगे तो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है Conditional Formatting. ठीक है, अब देखिए फॉर्मेट में जाइए अब और कोई भी कलर यहां से ले लीजिए, ओके कीजिए और ओके बटन पे प्रेस कीजिए तो आगे आपके सामने देख लीजिए। अब यहां से नाम चेंज कीजिए, जैसे आशु शर्मा और यहां से शर्मा जी का एल फाइव, अब होगा कलर।
दूसरा काम खत्म, अभी एक काम और रह गया है, इसके इंटरसेक्शन को भी हाईलाइट करना है ये। तो इसमें क्या करना है, इधर से वी लुकअप और इधर से एच लुकअप, दोनों का गठबंधन कर देंगे, बन गया। उसके लिए पहले सेलेक्ट कर लेते हैं डेटा को, ये रहा सिलेक्शन मेरा, डेटा सेलेक्ट टेबल। अब वहीं चलते हैं अपने जगह, न्यू रूल, और यहां, और जो जितने भी हमने फॉर्मूला लगाए हैं सबको एक साथ मैंने क्या बोला था, गठबंधन करना। तो इक्वल टू यहां पास करेंगे एंड, और तीनों को कंबाइन कर देंगे। कैसे कैसे, एक तो यही अभी आपने लगाया था, यदि इस सेल की वैल्यू इसके आगे से रो हटेगा, इसके आगे से रो हटेगा ना, इस सेल की वैल्यू यदि बराबर हो जाए वी लुकअप, ध्यान से करेंगे तो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ईजी है ये। वी लुकअप, लुकअप की वैल्यू कौन, लुकअप की वैल्यू ये, कॉमा लुकअप का जो टेबल एरे है वो ये, कॉमा वन कॉमा जीरो, पहला काम खत्म, कॉमा साथ के साथ एक काम खत्म, दूसरे काम में कोर्स, फिर इसके रो के आगे से हटेगा, छोटा सा भी मिस तो फिर तो लाल काला पीला ना हो, इक्वल टू फिर से वी लुकअप, लुकअप की वैल्यू इस बार कौन, लुकअप की वैल्यू इस बार ये, कॉमा टेबल एरे ये, कॉमा वन कॉमा जीरो, ब्रैकेट बंद, ये दूसरा कंडीशन था, कॉमा एक तीसरा कंडीशन, ये जो येलो कलर वाला है ना लेफ्ट टू राइट, वो भी यहीं चला दीजिए, कॉमा तीसरा कंडीशन, तीसरे में इस सेल की वैल्यू और इसके कॉलम का आगे हटेगा क्योंकि इसको लेफ्ट टू राइट जाना है, ये बराबर एच लुकअप, अब लुकअप की वैल्यू कौन, ये, कॉमा लुकअप एरे कौन, ये, कॉमा वन कॉमा जीरो, ब्रैकेट बंद, एच लुकअप का एक ब्रैकेट और बंद। ठीक है, अब चलते हैं फॉर्मेट में और कलर उठाते हैं रेड, यहां से किया ओके और करके देखते हैं आपका काम हुआ कि नहीं हुआ। हो गया, देख लीजिए आपके सामने है और कितना बेहतरीन Conditional Formatting हम लोगों ने यूज किया वो देखिए। और मैं उम्मीद करता हूं Conditional Formatting में टफ नहीं लगा होगा अगर आप स्टेप बाय स्टेप देखे होंगे वीडियो और लगाने की कोशिश करेंगे। पहली बात, ये वीडियो देख के काम नहीं चलेगा, आपको लैपटॉप लेके बैठना होगा, साथ के साथ प्रैक्टिस करोगे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप देख देख के भी करोगे ना तो कई सारी गलतियां करोगे। उसी गलती को ठीक करने के लिए मैं हूं, आप हैं, फिर किस बात की प्रॉब्लम है। ठीक है, तो इसको सीखना है वन वे, टू वे और आज ये Three Way Lookup मैंने तीनों को कंबाइन करके कराने की कोशिश की है और आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, इस बात की उम्मीद करता हूं। साथ के साथ अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। अभी ये सीरीज बाकी है मेरे दोस्त, अभी index match खत्म नहीं हुआ है। इसी बात के साथ इस वीडियो में आपसे विदा लेता हूं और बहुत जल्द फिर से नया कुछ न कुछ आपके लिए बेहतरीन हमेशा लाने की कोशिश। Thank you.